Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम समझेंगे वैल्यूइंग हाउस वर्क। ठीक है, Harmeet's family did not think that the work Jaspreet did within the house was real work. देखिए, हरमीत की जो फैमिली थी वो ऐसा नहीं सोचती थी कि जो काम जसप्रीत करती है पूरे घर का वो असली काम नहीं है। This feeling is not unique to their family. ये फीलिंग कोई उन्हीं की फैमिली में नहीं है, ऐसी फीलिंग हर फैमिलीज में होती है पूरे वर्ल्ड की। Across the world, the main responsibility for housework and caregiving tasks like looking after the family, especially children, the elderly and sick member, lies with women. देखिए, जो पूरे संसार में, पूरे वर्ल्ड में क्या है कि जो मेन रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है घर के काम की और देखभाल करना, केयर गिविंग टास्क जो उनकी केयर करना, सब ये रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी एक विमेन की ही होती है। ठीक है, ये येट हमने देखा the work that women do within the home is not recognise as work. Yet हमने देखा कि जो भी काम एक विमेन करती है घर का, उसे एज एक्चुअल वर्क नहीं माना जाता है, उसे ऐसी रिकग्निशन नहीं दी जाती है। ठीक है, it is also assume that this is something that come naturally to women, if therefore does not have to be paid for and society devalues this work. देखिए, जो सोसाइटी है वो इस काम को, औरत के काम को वैल्यू नहीं देती क्योंकि उन्हें अभी पे नहीं करना पड़ता है इस काम के लिए। ठीक है, लाइव्स ऑफ डोमेस्टिक वर्कर। अब देखिए, जो डोमेस्टिक वर्कर है उनकी भी कुछ लाइफ ऐसी ही होती है। डोमेस्टिक वर्कर यानी कि जो मेड होते हैं, ठीक है, जो तो यहाँ पे है, in the story above Harmeet mother was not the only who did the house work. ऊपर जो हमने स्टोरी पढ़ी उसमें सिर्फ एक हरमीत की ममा ही ऐसी नहीं है जो हाउस वर्क करती हैं। A lot of work done by Mangla their domestic helper. बहुत सारा काम मंगला करती है, उनकी जो डोमेस्टिक हेल्पर है। ठीक है, जो हरमीत की डोमेस्टिक हेल्पर थी वो थी Mangla. Many homes particularly particularly in towns and cities, बहुत सारे घर, मतलब ज़्यादातर टाउन्स और सिटीज़ में के लोग जो होते हैं वो डोमेस्टिक वर्कर एम्प्लॉय करते हैं। वे बहुत सारा जो डोमेस्टिक वर्कर होते हैं बहुत काम करते हैं, जैसे झाड़ू लगाना, साफ सफाई करना, कपड़े धोना और डिशेस क्लीन करना, खाना बनाना, बच्चों को ध्यान रखना, बड़ों का ध्यान रखना, बहुत ज़्यादा डोमेस्टिक वर्कर काम करते हैं। बहुत सारे डोमेस्टिक वर्कर जो होती हैं वो वीमेन ही होती हैं, औरतें होती हैं। कभी-कभी जो छोटे बच्चे लड़के लड़की होते हैं उन्हें भी इस काम के लिए रखा जाता है। वेजेस यानी कि जो उनके वेतन यानी कि जो उनके पैसे होते हैं वो बहुत कम होते हैं और डोमेस्टिक वर्क जो है वो बहुत ज़्यादा उसकी वैल्यू भी नहीं की जाती है। एक डोमेस्टिक वर्कर का जो दिन है वो पाँच बजे सुबह के स्टार्ट हो जाता है और ख़त्म होता है रात के बारह बजे। ठीक है, despite the hard work they do.
होते हैं वो उनकी इतनी रिस्पेक्ट नहीं करते। This is what Malini, a domestic worker, had to say about her experience of working in Delhi. तो जो मालिनी का एक्सपीरियंस जो है वो अपना एक्सपीरियंस बताती है जब वो दिल्ली में काम करती थी। वो वो बोलती है my first job was with a rich family that lived in a three storied house. वो बोलती है कि जो मेरी पहली जॉब लगी थी वो एक बहुत अमीर फैमिली में लगी थी जो कि एक तीन मंजिला घर में रहते थे। The mem sahib was very strange as she would shut to get any shout to get any work done. और जो बोलती है कि जो मेम साहिब थी वो बहुत स्ट्रेंज थी क्योंकि वो कुछ भी काम कराने के लिए चिल्ला के बोलती थी। मेरा वर्क किचन में था, वहाँ पे और दो लड़कियाँ भी थीं जो कि साफ़ सफाई करती थीं। हमारा दिन सुबह के पाँच बजे स्टार्ट हो जाता। For breakfast we would get a cup of tea and two dry rotis. Breakfast के लिए सिर्फ हमें एक चाय और दो सूखी हुई बासी रोटी मिलती थी। We could never get a third roti. हमें कभी भी तीसरी रोटी नहीं मिलती, मतलब दो ही रोटी उन्हें डेली मिलती थी। In the evening when I cook the food the two other girls would beg me to give them an extra roti. वो बोलती जब भी वो जैसे आ, शाम को खाना बनाती तो जो दूसरी दो लड़कियाँ काम करती थी वो कहती कि हमारे लिए एक एक्स्ट्रा रोटी बना दो, ठीक है। I would secretly give it to them, तो मैं उन्हें एक्स्ट्रा रोटी बना के सीक्रेटली उन्हें दे देती और अपने लिए भी एक्स्ट्रा बना लेती थर्ड रोटी। हम इतने भूखे थे कि हम मतलब पूरे दिन हम काम करके भूखे हो जाते थे। हमें कभी चप्पल भी नहीं पहनने दी जाती थी घर में, ठीक है। और सर्दियों में तो हमारे जो पैर थे वो सुन्न हो जाते ठंड की वजह से। I used to feel scared of the mem sahib but also felt angry and humiliate. मुझे और हमें भी तो उतने ही डिज़र्व, मतलब हम भी तो उतने ट्रीट डिज़र्व ट्रीट डिज़र्व करते हैं, रिस्पेक्ट डिज़र्व करते हैं जितने कि दूसरे, ठीक है। हमें भी इतनी रिस्पेक्ट मिलनी चाहिए। तो इस वीडियो के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। और कोई भी क्वेरी है आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें। Thank you so much, take care.